आज हम बनाएंगे एक बहुत ही सॉफ्ट स्पॉन्जी cake जो कि है strawberry cake, और इसे हम बिना एग्स बिना ओवन घर की नॉर्मल कढ़ाई में बनाएंगे और साथ में फ्रेश स्ट्रॉबेरीज़ के साथ बनेगा आज का ये cake. बहुत ही ज़्यादा tasty बनता है ये, तो आप भी ज़रूर ट्राई करिएगा। और अगर आज की ये रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो इसे बनाने के लिए सबसे पहले एक बोल में मैं यहाँ ले रही हूँ एक तिहाई कप ऑयल और साथ में डालेंगे एक तिहाई कप दही, घर की नॉर्मल ताज़ी दही यूज़ किए मैंने यहाँ, और आधा कप प्लस दो बड़े चम्मच पाउडर शुगर यानी कि पिसी हुई चीनी। और इन तीनों चीज़ों को पहले अच्छे से मिक्स कर लेंगे तकरीबन 30-40 सेकंड तक। और इसके बाद अब मैं इसमें आधा छोटा चम्मच वनीला एसेंस ऐड कर रही हूँ, ये ऑप्शनल है, आप चाहें तो स्किप कर सकते हैं। तो इसे भी मिक्स किया मैंने। और अब हम अपने इस बोल के ऊपर रखेंगे एक छन्नी और इसमें मैं डाल रही हूँ एक कप मैदा, एक छोटा चम्मच बेकिंग पाउडर, आधा छोटा चम्मच बेकिंग सोडा और एक पिंच नमक डाल देंगे। और इन सारी चीज़ों को छान लेंगे ताकि इसमें कोई भी लम्स ना रहे। और इसके बाद ना इसे मिक्स करने के लिए अब मैं एक स्पैचुला यूज़ करूँगी और इसे हम बिल्कुल हल्के हल्के हाथों से जेंटली इसे इस तरह से कट और फोल्ड करते हुए मिक्स करेंगे। ध्यान रखिए कि स्टेज के ऊपर इसे ओवर मिक्स बिल्कुल भी नहीं करेंगे। तो मैंने इसे हल्का हल्का मिक्स कर लिया है और अब हम इसमें दूध ऐड करेंगे। तो मैंने यहाँ आधा कप दूध लिया है और इसे हम थोड़ा थोड़ा करके इसमें डालते जाएंगे और इसका एक बैटर बना लेंगे। तो मैंने इसे अच्छे से मिक्स कर लिया है और आप देख रहे हैं कि हमारा ये बैटर की कंसिस्टेंसी तो बिल्कुल ऐसा रिबन जैसा फ्लोई बैटर बनाना है हमें। तो बस बैटर अब हमारा तैयार है। अब हम एक साइड पे अपने होममेड ओवन का भी सेटअप देख लेंगे। तो उसके लिए कोई भी मोटे तले वाली कढ़ाई या कोई पतीला ले लीजिए और उसमें सबसे पहले थोड़ा नमक डालिए, नॉर्मल खाने वाला नमक है ये। इसके ऊपर एक स्टैंड रख देंगे और इसे ऊपर से ढक के ना मीडियम फ्लेम के ऊपर 10 मिनट तक अच्छे से गर्म होने देंगे। और इसके बाद अब हम अपने इस बैटर को डाल देंगे इस मोल्ड में। तो मैंने यहाँ ये छः इंच का cake मोल्ड लिया है और इसे पहले ऑयल से ग्रीस करके इसमें बटर पेपर लगा लिया था। अगर आपके पास बटर पेपर ना हो तो आप सिंपल मैदे से भी डस्ट कर सकते हैं। तो बस इसे अब हम थोड़ा टैप करेंगे तो मोल्ड अब हमारा तैयार है। और इधर ये कढ़ाई भी पूरे अच्छे से गर्म हो गई है, काफ़ी अच्छी हीट आ रही है इसमें से। तो केयरफुली इस मोल्ड को इसमें रख देंगे और इसे ऊपर से ढक के लो मीडियम फ्लेम के ऊपर पकाएंगे तकरीबन 35 से 40 मिनट तक। और ये जो टाइमिंग्स हैं ये थोड़ी आगे पीछे हो सकती हैं, तो आपको 30 मिनट के बाद अपने cake को ज़रूर चेक करना है। और ओवन के लिए आपको इसको प्री हीटेड ओवन में 180 डिग्री पर बेक करना है तकरीबन 35 से 40 मिनट तक, या तब तक जब तक कि टूथपिक बिल्कुल क्लियर ना आ जाए। तो इस cake को पकते हुए पूरे 35 मिनट हो गए हैं और आप देख रहे हैं कि cake काफ़ी अच्छे से फूल गया है। तो एक बार सेंटर में टूथपिक को इंसर्ट करके चेक करेंगे, टूथपिक बिल्कुल क्लियर आ रही है, इसका मतलब है कि cake हमारा बिल्कुल अच्छे से बेक हो गया है। तो बस अब हम अपने इस मोल्ड को निकाल के एक रैक के ऊपर रख देंगे और cake को पूरे अच्छे से ठंडा होने देंगे। और किसी कपड़े से ढक कर रखिएगा इसे ताकि cake की जो ऊपर की सरफेस है ये ड्राई ना हो।
और तब तक हम अपने इस cake के लिए ना एक strawberry compote बनाएंगे, या सॉस या जैम जो भी बोल लीजिए आप इसे। तो उसके लिए डेढ़ सौ ग्राम स्ट्रॉबेरीज़ लिए मैंने यहाँ और इसे छोटे टुकड़ों में काट लिया है। और इसी के साथ मैं इसमें पचास ग्राम चीनी ऐड कर रही हूँ, तकरीबन चार टेबल स्पून। ये जो चीनी की क्वांटिटी है ये स्ट्रॉबेरी की खटास और मिठास के ऊपर डिपेंड करेगी, तो ये आप अपने अकॉर्डिंग एडजस्ट कर सकते हैं। तो बस अब हम इसे मिक्स करेंगे और इसे अब हम ना लो फ्लेम के ऊपर पकाते जाएंगे। धीरे धीरे आप देखेंगे कि चीनी मेल्ट होती जाएगी और जो स्ट्रॉबेरी है उसमें से थोड़े जूसेस और एसिड्स रिलीज़ होंगे, जिस वजह से ये मशी भी हो जाएगी और एक थिक सा मिक्सचर बन जाएगा हमारे पास। बहुत ही जल्दी बनकर तैयार हो जाता है ये। तो जब ये इस तरह से थोड़ी सॉफ्ट होनी शुरू हो जाए स्ट्रॉबेरी, तो आप हल्का हल्का इसे मैश करते जाइएगा। बहुत ज़्यादा मैश नहीं करेंगे क्योंकि थोड़े थोड़े चंक्स रहेंगे स्ट्रॉबेरी के, वो ज़्यादा अच्छे लगते हैं cake के साथ। तो थोड़ी देर में आप देख रहे हैं कि एकदम थिक सा मिक्सचर बन गया हमारे पास। जो स्ट्रॉबेरीज़ हैं वो भी थोड़ी मशी सी हो गई हैं। तो बस हमारी ये स्ट्रॉबेरी सॉस या strawberry compote तैयार है। तो अब हम गैस को बंद कर देंगे, इससे ज़्यादा थिक नहीं करेंगे क्योंकि ठंडा होकर भी ये थोड़ा थिक हो जाएगा। तो इसे गैस को बंद करके एक साइड पे रख दीजिए, इसे पूरे अच्छे से ठंडा होने देंगे। और तब तक हम अपनी क्रीम को विप कर लेंगे। तो इसके लिए मैंने यहाँ पर ये एक कप क्रीम ली है और ये non dairy heavy whipping cream है। तो इसे हम विप करेंगे तब तक जब तक इसमें स्टिफ पीक्स ना बननी शुरू हो जाए। तो थोड़ी देर के बाद क्रीम में स्टिफ पीक्स बननी शुरू हो गई हैं और क्रीम को हमें इतने अच्छे से विप करना है कि जब इस बोल को हम उल्टा करेंगे तो ये क्रीम गिरेगी नहीं। तो बस क्रीम तैयार है और इसे जब तक आप यूज़ ना करें ना तब तक के लिए फ्रिज में रख दीजिएगा। और एक तरफ पे हम अपना एक सिंपल सा शुगर सिरप बनाएंगे। तो उसके लिए तकरीबन आधा कप हल्का सा गर्म पानी लिया मैंने यहाँ और साथ में डालेंगे दो बड़े चम्मच पिसी हुई चीनी। थोड़ा मिक्स करेंगे इसे और हमारा शुगर सिरप तैयार है। इसे भी एक साइड पे रख देंगे। और इसके बाद अब हमने ये जो cake को ठंडा होने के लिए रखा था, अब ये बिल्कुल अच्छे से ठंडा हो गया है। अब हम इसे डीमोल्ड करेंगे। तो सबसे पहले चाकू से इसकी साइड्स को अलग कर लीजिए और फिर इसे निकाल लेंगे। बड़ी आसानी से बाहर आ जाएगा ये। तो इसी के साथ हमारा ये plain basic vanilla sponge cake बिल्कुल तैयार है। और आप देख रहे हैं कि कितना सॉफ्ट, स्पॉन्जी और एकदम मॉइस्ट बना है ये। तो चलिए cake तो तैयार है, अब हम इसे लेयर्स में कट करेंगे। तो उसके लिए सिरेटेड नाइफ़ ले लिया मैंने यहाँ और इससे ना पहले ऊपर का ये जो हल्का बल्जिंग पार्ट है इसे रिमूव करेंगे ताकि एक फ़्लैट टॉप मिले। और इसके बाद इसे मैं तीन लेयर्स में डिवाइड कर रही हूँ, आप अपने अकॉर्डिंग डिवाइड कर सकते हैं। और इसे ईजीली कट करने के लिए ना पहले एक बाउंड्री बना लेंगे सिरेटेड नाइफ से इसके आसपास इस तरह से। तो इस तरह से ये बाउंड्री बना ली है मैंने इसमें। और अब हम इसमें एक थ्रेड डालेंगे और इस थ्रेड को ना धीरे धीरे आप अपनी तरफ खींचते जाइए तो बड़ी आसानी से ये जो cake है ना ये कट जाएगा। तो इस तरह से ये एक लेयर को निकाल लिया मैंने और इसी तरह से हम अपनी बाकी की लेयर्स को भी अलग कर लेंगे।
तो ये cake की तीनों लेयर्स आ गई हैं हमारे पास और इधर ये जो strawberry compote यानी कि सॉस हमने बनाई थी, अब ये भी बिल्कुल अच्छे से ठंडी हो गई है और आप देख रहे हैं कि कितनी थिक भी हो गई है ये। तो चलिए अब हम इन सारी चीज़ों को असेंबल करेंगे। तो एक कटोरी के ऊपर चकला रखा है मैंने यहाँ, आप कोई भी और फ्लैट सरफेस यूज़ कर सकते हैं या cake टर्न टेबल ले लीजिए। और इसके ऊपर सबसे पहले थोड़ी क्रीम लगाई मैंने और इसके ऊपर जाएगी हमारी ये cake की पहली लेयर। तो इसे थोड़ा एडजस्ट करेंगे और इसे ऊपर से अच्छे से शुगर सिरप से मॉइस्ट करना है। पूरे अच्छे से मॉइस्ट करिएगा, इससे हमारा cake ज़्यादा सॉफ्ट बनेगा। और इसके बाद अब इसके ऊपर जाएगी ये क्रीम की एक लेयर और इसे इजीली लगाने के लिए मैंने पाइपिंग बैग में फिल कर लिया है। इसकी जगह आप ज़िप लॉक बैग में भी फिल कर सकते हैं इसे। तो इस तरह से ये क्रीम को लगा के इसे ऊपर से स्प्रेड कर लेंगे। मैंने बटर नाइफ़ यूज़ किया है और आप चाहें तो स्पेचुला यूज़ कर सकते हैं। और इसके बाद ना इस क्रीम के साथ हम इसके ऊपर एक बाउंड्री बनाएंगे इसके साइड पे इस तरह से, और इसके अंदर की साइड हम ये strawberry compote फिल करेंगे। तो ये बाउंड्री ज़रूर बनाइएगा, नहीं तो ये जो कॉम्पोट यानी कि सॉस हमने बनाई है ना, ये बाहर निकलनी शुरू हो जाएगी। तो जितनी हमने इसमें स्ट्रॉबेरी सॉस बनाई है उसका आधा पार्ट मैं यहाँ फिल कर रही हूँ इसी लेयर में। तो इसे थोड़ा स्प्रेड करेंगे और इसके ऊपर ना अब मैं थोड़ी सी क्रीम और लगा रही हूँ और इसे थोड़ा स्प्रेड कर लेंगे। इससे जब हम अपनी cake की सेकेंड लेयर इसके ऊपर रखेंगे ना तो वो अच्छे से चिपक जाएगी इसके साथ। तो अब हम रखेंगे अपनी cake की सेकेंड लेयर और जो cake का टॉप पार्ट था ना, जो हल्का सा बल्जिंग पार्ट था, उसे मैं मिडल में यूज़ कर रही हूँ। और इसके बाद सारे स्टेप्स को रिपीट करेंगे। सबसे पहले शुगर सिरप से इसे पूरे अच्छे से मॉइस्ट कर लेना है और फिर जाएगी क्रीम की एक लेयर, इसे स्प्रेड करेंगे और फिर इसी क्रीम से बाउंड्री बना लेंगे और इसके अंदर की साइड ये बची हुई जितनी भी स्ट्रॉबेरी सॉस है इसे फिल कर देंगे। और इस स्ट्रॉबेरी सॉस के ऊपर चाहे तो थोड़े स्ट्रॉबेरी चंक्स भी डाल सकते हैं आप रॉ स्ट्रॉबेरीज के, अगर आपको पसंद है तो। तो इसके ऊपर भी थोड़ी सी क्रीम लगाएंगे, स्प्रेड करेंगे और फिर जाएगी cake की थर्ड यानी कि फाइनल लेयर। तो इसे भी शुगर सिरप से अच्छे से मॉइस्ट करेंगे और इसके ऊपर फिर से इसे क्रीम से कवर करेंगे और अब की बार जो क्रीम है ना वो साइड पे भी लगाएंगे हम। तो इस तरह से सारे cake को क्रीम से कवर करके मैं एक बटर नाइफ से इसे इवन कर लूँगी। आप स्पेचुला भी यूज़ कर सकते हैं। और इसके बाद इसे थोड़ा फिनिश करने के लिए मैंने यहाँ पर ये प्लास्टिक की एक शीट ली है, इसके साथ मैं इसे स्क्रेप कर रही हूँ, आप स्क्रेपर यूज़ कर सकते हैं। तो इस तरह से इसे ऊपर से भी थोड़ा सा स्क्रेप करके थोड़ा स्मूथ कर लेंगे। बहुत ज़्यादा फिनिश करने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि बाद में हम इसे एक चॉकलेट गनाश के साथ कवर करेंगे। तो बस cake को थोड़ा फिनिश करने के बाद अब इस cake को ना मैं 15-20 मिनट के लिए फ्रिज में रख रही हूँ ताकि ये जो आइसिंग है ये थोड़ी सी सेट हो जाए और तब तक हम इसके लिए एक चॉकलेट गनाश बनाएंगे। तो इसके लिए मैंने थोड़ी सी ये वाइट चॉकलेट ली है, तकरीबन आधा कप, और साथ में मैं इसमें एक चौथाई कप क्रीम ऐड कर रही हूँ। Normal Amul fresh cream use की है मैंने यहाँ। और इसे अब हम मेल्ट करेंगे, चाहे तो आप माइक्रोवेव कर लीजिए या फिर डबल बॉयलर पर मेल्ट कर सकते हैं आप इसे। तो उसके लिए एक सॉस पैन में थोड़े पानी को गर्म किया मैंने और इसके ऊपर रखेंगे अब हम अपना ये चॉकलेट वाला बोल और इसे अब हम लो फ्लेम के ऊपर ना लगातार चलाते रहेंगे तब तक जब तक कि ये जो चॉकलेट है ये अच्छे से मेल्ट ना हो जाए।
और वैसे ये चॉकलेट गनाश वाला जो स्टेप है ये बिल्कुल ऑप्शनल है, आप चाहें तो स्किप कर सकते हैं। तो थोड़ी देर में आप देख रहे हैं कि ये चॉकलेट बिल्कुल अच्छे से मेल्ट हो गई है। तो अब हम इस चॉकलेट को थोड़ी देर के लिए साइड पे रखेंगे ताकि ये थोड़ी ठंडी होकर नॉर्मल रूम टेम्परेचर के ऊपर आ जाए। और जब ये थोड़ी सी ठंडी हो जाएगी तब हम इसमें डालेंगे ये रेड जेल फूड कलर। तो तकरीबन तीन से चार ड्रॉप्स इस जेल फूड कलर के ऐड किए मैंने इसमें और इसे मिक्स कर लेंगे। तो इसी के साथ हमारा ये बहुत ही वाइब्रेंट सा चॉकलेट गनाश बिल्कुल तैयार है। और इसे अब हम पोर करेंगे अपने इस cake के ऊपर। तो ये आइसिंग भी थोड़ी सेट हो गई है और इस गनाश को अब मैं इसके ऊपर पोर कर रही हूँ। तो इसको ना मैं पहले इस बाउंड्री पर ड्रिजल करूँगी, इसके लिए एक पाइपिंग बैग में फिल कर लिया मैंने इसे। तो आप देख रहे हैं कि कितना अच्छा सा एक पैटर्न बन जाएगा इसके साथ इसमें। और फिर ऊपर का ये जो सेंटर पार्ट है इसे भी हम कवर कर लेंगे पूरे गनाश के साथ और इसे फैला लेंगे। तो बस इसी के साथ हमारा ये चॉकलेट गनाश की आइसिंग भी तैयार है। अब इस cake को ना पंद्रह बीस मिनट के लिए एक बार फिर से फ्रिज में रख देंगे ताकि ये जो गनाश है ये थोड़ा सा सेट हो जाए। तो फाइनली अब हमारा ये cake बिल्कुल तैयार है और आप देख रहे हैं कि अभी से ये कितना यमी लग रहा है ये। और एंड में बस एक फ़ाइनल गार्निश कर रही हूँ मैं इसके ऊपर ये स्ट्रॉबेरी के साथ। आप अपनी मनपसंद गार्निशिंग कर सकते हैं। तो है ना, बहुत ही आसान और इंटरेस्टिंग सी रेसिपी और बहुत ही ज़्यादा tasty बनता है, एकदम सॉफ्ट स्पॉन्जी और साथ में ये स्ट्रॉबेरी का फ्लेवर बहुत ही ज़्यादा tasty लगता है। तो इस cake को आप भी ज़रूर ट्राई करिएगा और इस वैलेंटाइंस वीक में इसे बनाइएगा और अपने घर पे सबको सरप्राइज़ करिए। और मुझे बताइएगा ज़रूर कि ये रेसिपी आपको कैसी लगी। और अगर ये रेसिपी आपको पसंद आई हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।